इसी तरीके से हम लोगों ने कोसे नबर 3 किया है इसको भी x plus 2 x plus 2 का होल्स के a plus b plus c में इस तरीके से इसकी partial fraction किया है ठीक है L से हम हमारे पास x minus 1 into x plus 2 का होल्स के रहा है उसको दोनों साइट से multiply करके यह हमारे पास आगी equation ठीक है इस side पर 9 बचा ठीक है अब इसको multiply वगरे करके हमारे पास यह कर दिया है अब इसको मजीधा अंदर multiply कर दिया है x square वाली x square वाली के साथा कटी कर दिया है x square बाहर common लिया है एक a थी एक plus b थी ठीक है इसी तरह x value कठी कर लिए है, एक 4a थी, 4a के, minus b, x, ठीक है, x तो बाहर common ले लिए, plus c, ठीक है, इसी तरह के से constant, x node का मतलब है constant value, जिसकी साथ कोई x की value नहीं है, ठीक है, यह हमारा 4a, minus 2b, minus c, ठीक है, यह constant value, अब हमारा पास x की values, equation number 1 में देखें, कौन सी कौन सी है, x plus 2, minus 2 आया, इससे 1, इसका मतलब बी में तो put नहीं हो सकती, c के पास x minus 1 है, इसका मतलब टू वली put होंगी, x minus 1 वली तो हो ही नहीं सकती, इससे तरह के से a है, इसके पास x plus 2 है, तो यह 2 वली इसमें put नहीं हो सकती, 1 वली हो सकती है, तो हम लोगों नहीं कहना, x is equal to 1, factor corresponding to a, क्य क्योंकि यह a में put हो सकती है, ठीक है, अब a के हमारे पास यह है, और is equal to 9, ठीक है, इसके अदर put करके हमारे पास a is equal to 1 आ गया, अब x is equal to minus 2 किसमें put हो सकती है, c में put हो सकती है, ठीक है, c हमारे पास 9 is equal to a 9, ठीक है, is equal to a, ठीक है, तो हमारे पास divide वगरा करके plus minus करके minus 3 answer आ यह देखो X square है हमारा A plus B ठीक है? A plus B हमारे पास है और इधर तो X square की कोई है इन्ही value इस side पे तो हम लोग A plus B is equal to 0 करेंगे अब B is equal to minus A तो values put करके minus 1 answer आया अब इसके अंदर सबकी values put करके हमारे पास यह आ गया ठीक है? यह 3 है